जौनपुर जिला मुख्यालय से करीब 10 किलोमीटर दूर शाहगंज रोड पर बने कांशीराम आवासीय कॉलोनी की हालत बहुत ही दयनीय है। कचरे से भरी नालियाँ और उसमें से आती हुई बदबू इस बात का अंदाज़ा लगाने के लिए काफ़ी है कि यहाँ बहुत लंबे समय से सफाई नहीं हुई है। कॉलोनियों के बाहर बिखरा कचरा ये बताने के लिए काफ़ी है कि यहाँ कचरा उठाने वाली गाड़ी भी कम ही आती होगी।
समस्या यही है हमारा कि यहाँ कोई साफ़ सफ़ाई और कूड़ा नहीं जाता और नीचे कमरे में पानी आ आ गया है।
ऐसा ही कुछ हाल मिर्ज़ापुर का भी है। साफ सफाई से लेकर दरवाज़ों पर बहती नालियों का गंदा पानी यहाँ की बदहाली को दूर से ही दर्शाता है। मिर्ज़ापुर में 9 अक्टूबर 2008 में ये कॉलोनियाँ बसाई गई थी, जिसमें लोगों को बिजली, पानी, साफ सफाई जैसी सभी बुनियादी सुविधाएँ दी गई थी, लेकिन महज 15 साल के बाद ही इनकी स्थिति दयनीय हो गई है। मुख्यमंत्री मायावती ने दलित और आदिवासियों को घर देने के लिए मान्यवर कांशीराम शहरी गरीब आवास योजना की शुरुआत की थी, लेकिन मायावती की सरकार के बाद दूसरी सरकारों ने योजना की सुध नहीं ली। मिर्ज़ापुर से संतोष गिरी की रिपोर्ट।